नमस्कार दोस्तों, आपका अपने YouTube channel S N Vani online classes में स्वागत है। आज हम बात करेंगे Tense के सम्मिलित रूपों की, साथ में Tense और टाइम में क्या डिफरेंस है, क्या अंतर है, ये भी देखेंगे। तो मैंने एक बुक से जो स्पष्टीकरण लिया उसके आधार पर मैं आपको बताता हूँ। यह Grammar का एक शब्द है, Tense है वो Grammar का शब्द है जो कि क्या करता है, वर्ब की फॉर्म को क्या करता है, प्रकट करता है, उसको प्रदर्शित करता है। जो भी अब ध्यान देना, इसमें क्या किया जाता है, वर्ब की फॉर्म को विभिन्न समय दर्शाए जाते हैं। वर्ब की फॉर्म यानी क्रिया के रूप द्वारा विभिन्न समय दर्शाते जाते हैं। और दूसरी तरफ जो आपका टाइम है वो क्या है, वो टाइम है वो Grammar का शब्द नहीं है, यानी Tense के क्या है, विपरीत है, उल्टा है। व्याकरणिक दृष्टि से एक सार्वभौमिक शब्द है। यह सेकंड, मिनट, महीनों एवं वर्ष आदि में मापा जाता है। एक सरल रेखा पर समय को तीन भागों में बांटा जा सकता है, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर। तो देखेंगे प्रत्येक टाइम को प्रकट करने वाली verb form उसी के अनुरूप Tense कहा जाता है। मुख्य रूप से तीन Tense होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। और इनको पुनः क्या किया जाता है, चार भागों में विभक्त किया जाता है। प्रत्येक के चार चार भाग होते हैं, सिंपल या इंडेफिनेट, कंटिन्यूस या प्रोग्रेसिव, परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूस। ये चार भाग हैं। ये किसके हैं, प्रेजेंट के भी चार है, पास्ट के भी चार और फ्यूचर के भी चार है। तो अब आपका जो कंपाउंड Tense है यानी संयुक्त Tense किसे कहा जाता है, वो कंटिन्यूस या परफेक्ट verb फॉर्म्स को संयुक्त रूप कहा जाता है। वे मेन वर्ब के साथ बी तथा के संयोग से बने होते हैं। ओके, जैसे ये be plus present participle present जो आपका क्या है कंटिन्यूस, जैसे वर्ब की first form plus I I N G लगा हुआ है, I am doing my work, मैं मेरा कार्य कर रहा हूँ। तो हैव प्लस पास्ट पार्टिसिपल, इसके साथ अब वर्ब की थर्ड फॉर्म आई है तो ये परफेक्ट Tense हो गया, present perfect, I have done my work, मैं मेरा कार्य कर चुका हूँ। इसी प्रकार have been plus present participle यानी present perfect continuous tense का एक उदाहरण, जैसे इसमें उदाहरण नहीं दिया गया, मैं ले लेता हूँ कि मैं यहाँ दो महीने से रह रहा हूँ, मैं यहाँ दो महीने से रह रहा हूँ, तो I have been living here for two months. तो सामान्य शिक्षार्थी Tense तथा टाइम को क्या करते हैं, समान अर्थ में समझते हैं, जबकि ये दोनों अलग अलग बातें हैं। एक Tense विभिन्न समय को व्यक्त कर सकता है। कैसे, ये निम्नलिखित वाक्यों से स्पष्ट होगा। Jitendra goes to school every day, present tense present time. The president visits Jaipur next week, present tense future time. The president is visiting Jaipur next week, present tense future time. The president visits Jaipur, एक न्यूज़पेपर की हेडलाइन के अनुसार तो present tense past time. You had better go home, past tense present time. Would you like to take tea, past tense present time. अतः विद्यार्थियों से अपेक्षा है कि वे टाइम तथा Tense में संबंध है उसको अच्छी तरह से समझे, विभिन्न Tense को दर्शाने वाले verb फॉर्म्स या स्ट्रक्चर्स को समझे, तभी सही अर्थ में भाव को अभिव्यक्त किया जा सकता है। देखेंगे आगे। अब देखो Tense का जो chart है, सभी टोटल Tense उनको एक chart में मैंने समाहित करने की कोशिश की है, तो देखना सिंगुलर या प्लूरल सब्जेक्ट के साथ सभी टेंसों की पहचान सूत्र तथा सभी फॉर्म से वर्ब की जो फॉर्म्स है वो, और साथ में सिंग के साथ ऐसा एन सिंग था गाना, इसके कौन कौन से वर्ब की फॉर्म कौन कौन से Tense में लगती है इसमें बताया गया। तो देखेंगे सबसे पहले Present Tense। Present Tense को इंडेफिनेट के साथ देखेंगे। Present indefinite tense में अफर्मेटिव साधारण वाक्य, तो पहचान क्या है इसकी, ये देखो पूरा ये दिखा देता हूँ आपको, ये देखो पहचान ता है, ती है, ते है, ता हूँ, यानी सूत्र क्या है, सब्जेक्ट एक वचन है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या एस और साथ में क्या लगेगा, ध्यान देना ऑब्जेक्ट। अब सब्जेक्ट अगर बहुवचन है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, अभी डॉट डॉट लगा इसका अर्थ प्लस में ऑब्जेक्ट है, ठीक है। जैसे इसमें उदाहरण भी दिए गए दोनों के, सब्जेक्ट एक वचन ही, ही एक वचन है तो इस एस लग गया, एस I N G के एस लग गया, सिंग्स वह गाता है। इसी प्रकार we plural है बहुवचन है तो सिंग हम गाते हैं। सेम नेगेटिव सेंटेंस देखते हैं, अफर्मेटिव नहीं होता साधारण, नेगेटिव नकारात्मक। ये मैंने एक एक भी समझाया आपको, वहाँ से देख लेना, एक साथ देखने के बाद आप भी सभी Tense को वहाँ से देखने के बाद यहाँ एक साथ समझोगे तो अच्छी तरह से समझ में आएगा। ओके, नेगेटिव में क्या है सूत्र देखो, सब्जेक्ट एक वचन है तो डज नॉट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और सब्जेक्ट बहुवचन है तो डू नॉट प्लस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। जैसे ही डज नॉट सिंग, वह नहीं गाता है, दूसरा वर्ब जो प्लूरल वो दिया वी डू नॉट सिंग, हम नहीं गाते हैं। ओके, इसी प्रकार इंट्रोगेटिव, इंट्रोगेटिव में मैंने बताया था Helping verb पहले आती है तो डज पहले आ गया, डज प्लस सब्जेक्ट एक वचन है तो इसके साथ वर्ब की first form, do plus subject बहुवचन है तो उसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म साथ में। ओके, यानी सब्जेक्ट बहुवचन तो डू का प्रयोग, सब्जेक्ट एक वचन है तो डज का प्रयोग। ओके, जैसे डज ही सिंग, क्या वह गाता है, डू वी सिंग, क्या हम गाते हैं, ये आपका इंट्रोगेटिव हो गया। अब हम बात कर लेते हैं आपके इस present continuous tense की। प्रेजेंट कहाँ, ये देखो ये रहा Present Tense और इसको समझाया गया यहाँ इस प्रकार से, ये इसका रूप है कंटिन्यूस। तो इसकी पहचान क्या है, रहा है, रही है, रहे हैं। ये जो समझा रहा हूँ ये अफर्मेटिव सेंटेंस है। देखो ये देखा इधर, ये रहा अफर्मेटिव, तो ये अफर्मेटिव है। रहा है, रही है, रहे, रहा हूँ, यानी subject plus is am are plus में वर्ब की first form plus I N G. Is का प्रयोग एक वचन सब्जेक्ट के साथ, आर का प्रयोग बहुवचन सब्जेक्ट के साथ, एम का प्रयोग आई सब्जेक्ट के साथ। अगर कहूँ तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ इज, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ आर और आई सब्जेक्ट के साथ एम। ही इज सिंगिंग, वह गा रहा है। अब एक वचन के साथ आया ना इज का प्रयोग, तो ही क्या है, एक वचन है, सिंगुलर है तो इज आ गया। वी क्या है, प्लूरल है तो आर आ गया। ओके, और मैं गा रहा हूँ ये होता है यहाँ, तो I am singing, मैं गा रहा हूँ, वह गा रहा है, हम गा रहा है। और अगर यहाँ मैं कर रहा हूँ आई के साथ हम एम कैसे यूज करते हैं, I am singing, मैं गा रहा हूँ। ओके, अगला लेते हैं negative, subject plus is am are plus not plus verb की first form plus I N G plus object, यानी इसमें नॉट लगेगा इज एम आर के बाद, तो ही इज नॉट सिंगिंग, वह नहीं गा रहा है, यानी ये नेगेटिव सेंटेंस की बात हो रही है। अब नॉट आ गया मतलब नेगेटिव मैंने बताया था, वी आर नॉट सिंगिंग, हम नहीं गा रहे हैं, आई एम नॉट सिंगिंग, मैं नहीं गा रहा हूँ। ओके, Is are am plus subject plus verb की first form plus I N G. तो इसमें ये इंट्रोगेटिव की बात हो रही है। देखो आगे क्वेश्चन मार्क आ रहा है और Helping verb से शुरुआत हो रही है, तो मैंने बताया था जहाँ Helping verb से शुरुआत होती है लास्ट में क्वेश्चन मार्क आता है, कौन सा सेंटेंस होता है? इंट्रोगेटिव सेंटेंस, यानी प्रश्नवाचक वाक्य। इज ही सिंगिंग, क्या वह गा रहा है? आर वी सिंगिंग, क्या हम गा रहे हैं? तो ये हो गई कंटिन्यूस की बात। अब मैं बात कर लेता हूँ प्रेजेंट परफेक्ट की। प्रेजेंट परफेक्ट में इसकी जो पहचान है वो क्या है? चुका है, चुकी है, चुके हैं, चुका हूँ, यानी इसकी पहचान हो गई। सब्जेक्ट प्लस हैज या हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, इसमें वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है हैज या हैव के साथ। अब हैज का प्रयोग होता है वो एक वचन यानी सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ और बहुवचन के साथ हैव का प्रयोग होता है। हैव का प्रयोग किसके साथ होता है? बहुवचन यानी प्लूरल सब्जेक्ट के साथ। आई के साथ भी हैव का प्रयोग होगा। ही हैज संग, वह गा चुका है। वी हैव संग, हम गा चुके हैं। ओके, अब बात कर लेते हैं नेगेटिव सेंटेंस की। सब्जेक्ट प्लस हैज या have plus not plus verb की थर्ड फॉर्म। हैज या हैव के बाद क्या आ गया? नॉट आ गया। तो ही हैज नॉट संग, वह नहीं गा चुका है। वी हैव नॉट संग, हम नहीं गा चुके हैं। हैव इंट्रोगेटिव में देखना हैज या हैव यानी Helping verb पहले आएगी और लास्ट में क्वेश्चन मार्क, तो हैज या have plus subject plus verb की third form plus question mark object plus जो आपका क्या लास्ट में क्वेश्चन मार्क, ऑब्जेक्ट के बाद डॉट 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 है, ये ऑब्जेक्ट को दर्शा रहा है। आगे जो भी आपके अदर वर्ड्स होते हैं, ऑब्जेक्ट होता है, एडवर्ब्स होते हैं, वो आते हैं यहाँ। उसके बाद क्या क्वेश्चन मार्क। हैज ही संग, क्या वह गा चुका है? हैव ही संग, क्या हम गा चुके हैं? अब मैं बात कर लेता हूँ आपकी प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस की। इसमें देखो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस में निश्चित समय यानी निश्चित समय अवधि प्लस में रहा है, रही है। ओके, और क्या आता है इसमें ध्यान देना, सब्जेक्ट प्लस हैज या have plus been plus verb की first form plus I N G. Okay, ये तो आता ही आता है। आगे और क्या आता है? प्लस में ऑब्जेक्ट, प्लस में फॉर या सिंस, प्लस में टाइम। ये चीज़ भी मैंने बताई थी। हैज और हैव का प्रयोग तो सेम जो आपके हैज बीन हैव बीन है वो क्या है? हैज बीन यानी सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ और हैव बीन प्लूरल सब्जेक्ट के साथ। लेकिन फॉर या सिंस, फॉर का प्रयोग एक अनिश्चित समय के साथ और सिंस का प्रयोग निश्चित समय के साथ। ओके, देखो he has been singing for four hours, यानी वह चार घंटे से गा रहा है। और सेम इसी प्रकार ये क्या है? निश्चित समय तो फोर का यूज हो गया और एक वचन है सब्जेक्ट तो हैज बीन का हो गया। इसी प्रकार we have been singing since four o'clock, यानी हम चार बजे से गा रहे हैं। देखो यानी प्लूरल सब्जेक्ट है वी, तो इसके साथ हैव बीन का प्रयोग हुआ है। और चार बजे क्या निश्चित टाइम है, एक डेफिनेट टाइम है, तो उसके साथ क्या है? सिंस का प्रयोग हुआ है। ओके, अब बात कर लेता हूँ नेगेटिव सेंटेंस की। सब्जेक्ट प्लस हैज या हैव प्लस नॉट प्लस में बीन, यानी हैज बीन हैव बीन के बीच में क्या लग जाता है? नोट लग जाता है, प्लस में वर्ब की first form plus I N G. तो he has not been singing for four hours, यानी वह चार घंटे से नहीं गा रहा है। We have not been singing since four o'clock, हम चार बजे से नहीं गा रहे हैं। हम इंट्रोगेटिव की देखते हैं बात। इंट्रोगेटिव हैज या have plus subject plus been plus में वर्ब की first form plus I N G plus आपका क्या है? क्वेश्चन मार्क है। Has he been singing for four hours, क्या क्या वह चार घंटे से गा रहा है? तो have we been singing since four o'clock, क्या हम चार बजे से गा रहे हैं? तो ये आपका क्या हो गया, प्रेजेंट के चारों रूप हो गए हैं। ओके, एक अगर आप पूरा एक साथ देखना चाहो तो ये छोटा कर देता हूँ मैं, ये देख लो। आप अपनी स्क्रीन पे इसको बड़ा करके देख लेना। ओके, पूरा एक साथ मैंने समझा दिया, इसमें आराम से समझ लेना सारी चीज़ें एक एक। अब मैं बात करता हूँ अगले Tense की, अगले Tense की तरफ बढ़ते हैं, आओ। अब बात होगी Past Tenses की। किसकी? Past Tenses की। तो Past Tenses की ध्यान देना, इसमें पास्ट में अब इंडेफिनेट का जो रूप है उसमें क्या है ध्यान देना, ता था, ती थी, ते थे, अफर्मेटिव की है, या आ ई ए, यानी सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट होता है। जैसे बड़ा करके दिखा देता हूँ, ही संग, वह गाता था, वी संग, हम गाते थे या हमने गाया, उसने गाया। ओके, नेगेटिव में क्या जाता है, इसमें Helping verb का प्रयोग होता है, subject plus did not plus verb की फर्स्ट फॉर्म, यानी ही did not sing, वह नहीं गाता था, वी डिड नॉट सिंग, हमने नहीं गाया। अब इसमें जो आपका इंट्रोगेटिव है उसमें ध्यान देना, सूत्र वो क्या है, did plus subject plus verb की फर्स्ट फॉर्म, तो इसमें डिड ही सिंग, क्या वह गाता था, did we sing, क्या हमने गाया। सेम इसी प्रकार आप कंटिन्यूस की बात करें, इसकी जो पहचान है रहा था, रही थी, रहे थे, सब्जेक्ट प्लस वाज या वर प्लस वर्ब की first form plus I N G plus object, he was singing, वह गा रहा था, we were singing, हम गा रहे थे। ये अफर्मेटिव सेंटेंस की बात है। अब बात करते हैं नेगेटिव सेंटेंस यानी नकारात्मक वाक्य की। तो सब्जेक्ट प्लस वाज या were plus not plus verb की first form plus I N G plus object, he was not singing, वह नहीं गा रहा था, वी वर नॉट सिंगिंग, हम नहीं गा रहे थे। अब बात आती है इंट्रोगेटिव की, वाज या वर प्लस सब्जेक्ट प्लस वर्ब की first form plus I N G plus object, was he singing, क्या वह गा रहा था, वर वी सिंगिंग, क्या हम गा रहे थे। इंट्रोगेटिव सेंटेंस हो गया। बात आती है परफेक्ट Tense की, तो इसमें आपका पास्ट परफेक्ट Tense है वो क्या चुका था, चुकी थी, चुके थे, subject plus had plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, यानी ही हैड संग, वह गा चुका था, वी हैड संग, हम गा चुके थे। बात आती है नेगेटिव सेंटेंस की, subject plus had plus not plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, यानी ही हैड नॉट संग, वह नहीं गा चुका था, वी हैड नॉट संग, हम नहीं गा चुके थे। बात आती है इंट्रोगेटिव सेंटेंस की, तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस में had plus subject plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस में ऑब्जेक्ट, हैड ही संग, क्या वह गा चुका था, हैड we संग, क्या हम गा चुके थे। अब बात आती है आपकी पास्ट में परफेक्ट कंटिन्यूस की। परफेक्ट कंटिन्यूस में देखना निश्चित समय अवधि के साथ रहा था, रही थी, रहे थे, subject plus had been plus verb की first form plus I N G plus में क्या है ऑब्जेक्ट प्लस में फोर या सिंस प्लस में जो आपका टाइम है वो मैंने बताया था। तो he had been singing for four hours, वह चार घंटे से गा रहा था। We had been singing since four o'clock, हम चार बजे से गा रहे थे। अब बात आती है नेगेटिव सेंटेंस की, subject plus had plus not plus been plus verb की first form plus I N G plus में object, he had not been singing for four hours, वह चार घंटे से नहीं गा रहा था। We had not been singing since four o'clock, हम चार बजे से नहीं गा रहे थे। अब बात आती है इंट्रोगेटिव की, had plus subject plus been plus verb की first form plus I N G और क्वेश्चन मार्क, हैड प्लस जो आपका क्या ध्यान देना इसमें Helping verb हैड, तो had he been singing for four hours, क्या वह चार घंटे से गा रहा था। Had we been singing since four o'clock, क्या हम चार बजे से गा रहे थे। अब बात करते हैं फ्यूचर की।
तो फ्यूचर को देख लेते हैं। फ्यूचर में जो आपका फ्यूचर है, पहले इसको पूरा दिखा देता हूँ आपको थोड़ी देर के लिए, जिससे आप समझ सको। ये देख लो, ये पूरा देख लो यहाँ। इसके बाद हम बात करेंगे आगे। ओके, हो गया पूरा। अब बात करते हैं आगे। देखो ध्यान देना, इसमें अभी फ्यूचर की बात आती है, फ्यूचर में भी इंडेफिनिट का रूप देखते हैं। फ्यूचर इंडेफिनिट बोले तो फ्यूचर इंडेफिनिट अफर्मेटिव सेंटेंस देखते हैं। इसमें सबसे पहले पहचान क्रिया के साथ गा गी गे, यानी सूत्र है वो सब्जेक्ट प्लस विल या सेल प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस में ऑब्जेक्ट। अब सेल या विल, विल का प्रयोग किसके साथ किया जाता है और सेल का प्रश्न ये उठता है, तो सेल का प्रयोग आई तथा वी कर्ता के साथ और विल का प्रयोग शेष बच्चे जो सब्जेक्ट हैं, आई तथा वी को छोड़ दो, शेष कौन कौन से सब्जेक्ट बच गए उनके साथ किसका प्रयोग होता है, विल का प्रयोग होता है। He will sing, वह गाएगा। We shall, देखो वी के साथ सेल का प्रयोग हो गया, we shall sing, हम गाएंगे। अब बात आती है नेगेटिव सेंटेंस की, तो नेगेटिव सेंटेंस में क्या करेंगे, सब्जेक्ट प्लस विल या सेल प्लस not plus verb की फर्स्ट फॉर्म। तो he will not sing, वह नहीं गाएगा। We shall not sing, हम नहीं गाएंगे। अब इंट्रोगेटिव की बात आती है तो विल या shall plus subject plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट और question mark. Will he sing, क्या वह गाएगा। शैल we sing, क्या हम गाएंगे। तो अब मैं बात कर लेता हूँ आगे आपका फ्यूचर कंटिन्यूस रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे क्रिया के साथ ही आते हैं। तो सब्जेक्ट प्लस शैल बी या विल बी, इसमें शैल बी या विल बी क्या है, Helping verb है, प्लस में वर्ब की first form plus I N G लगता है और प्लस में ऑब्जेक्ट। तो ही विल बी सिंगिंग, वह गा रहा होगा। We shall be singing, हम गा रहे होंगे। सब्जेक्ट प्लस इसका नेगेटिव रूप देखते हैं, शैल या विल प्लस में नॉट प्लस में बी और प्लस में वर्ब की first form plus I N G. तो he will not be singing, वह नहीं गा रहा होगा। We shall not be singing, हम नहीं गा रहे होंगे। सेम इसी प्रकार हम बात करते हैं इंट्रोगेटिव की, विल या shall plus subject plus be plus verb की first form plus I N G. Will he be singing, क्या वह गा रहा होगा। शैल वी बी सिंगिंग, क्या हम गा रहे होंगे। अब मैं बात करता हूँ फ्यूचर परफेक्ट टेंस की। तो क्रिया के साथ चूका होगा, चूके होंगे, चूके होंगे आदि शब्द आते हैं। इसकी क्या है पहचान है, तो सब्जेक्ट प्लस वर्ब, ध्यान देना Helping verb क्या है, शैल हैव या विल हैव है, तो विल या शैल प्लस में हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। और एक चीज़ और देखना, यहाँ इसमें गलती से इसमें क्या हो गया है, वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ I N G लग गया है, जो कि यहाँ नहीं करनी है, बड़ा करके दिखा देता हूँ। ये यहाँ मिसप्रिंट हुई है बुक से भी, क्योंकि यहाँ वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ I N G नहीं लगती है, तो ज़रूरी नहीं है सारी बुक भी सही हो, तो थोड़ा देखना, इससे भूल चूक हुई है तो थोड़ी आपको गौर करना है ये। ओके, मैंने आपको दिखाया इसको बढ़ा के, तो थोड़ा ध्यान रखना आपको। आपको आते हैं टेंस तो कोई दिक्कत नहीं, आप आसानी से पहचान लोगे कि इसमें कौन से में टेंस में क्या गलती है, क्या मिस्टेक्स हैं बुक में हो जाती है कभी कभी मिसप्रिंट। ओके, तो आगे देखते हैं। ही विल हैव संग, वह गा चुका होगा। We shall have sung, हम गा चुके होंगे। सब्जेक्ट प्लस में विल या सेल प्लस में क्या है, not plus have plus verb की third form. We he will not have sung, वह नहीं गा चुका होगा। We shall not have sung, हम नहीं गा चुके होंगे। विल या सेल प्लस में सब्जेक्ट प्लस में हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस में ऑब्जेक्ट, यानी विल ही हैव संग, क्या वह गा चुका होगा। शैल वी हैव संग, क्या हम गा चुके होंगे। अब मैं बात कर लेता हूँ आपके फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस की समय अवधि से क्या हो, क्रिया के साथ रहा हो, रही हो आदि शब्द आ रहे हो और फॉर या सिंस का प्रयोग हो रहा हो। ओके, तो ये थोड़ा देखना, सब्जेक्ट प्लस विल या सेल प्लस में Have been plus में वर्ब की first form plus I N G plus में ऑब्जेक्ट प्लस में फॉर या सिंस प्लस में टाइम, ये इसकी पूरी स्ट्रक्चर होती है, पूरी नहीं दी गई इसमें क्योंकि शॉर्ट में समझाया गया है। मैं बता देता हूँ। He will have been singing for four hours, यानी वह चार घंटे से गा रहा होगा। We shall have been singing since four o'clock, हम चार बजे से गा रहे होंगे। आगे बात कर लेते हैं। सब्जेक्ट प्लस विल या सेल प्लस में अब नेगेटिव सेंटेंस की बात है, not plus have been plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस I N G. तो he will not have been singing for four hours, वह चार घंटे से नहीं गा रहा होगा। We shall not have been singing since four o'clock, हम चार बजे से नहीं गा रहे होंगे। विल या सेल प्लस में सब्जेक्ट प्लस में हैव बीन प्लस में वर्ब की first form plus I N G, यानी will he have been singing for four hours, क्या वह चार घंटे से गा रहा होगा। Shall we have been singing four o'clock, क्या हम चार बजे से गा रहे होंगे। तो ये इसी के साथ आपके Tense के सारे जो शॉर्ट रूप है वो कंप्लीट है। जो नियम है थोड़े से ये भी आपको मैं पढ़ के सुना देता हूँ शॉर्ट रूप में। इस tense chart को काम में निम्न बातों पर ध्यान दे। सभी प्रथम वाक्य नंबर वन जो वाक्य हैं सिंगुलर सब्जेक्ट से संबंधित है, और सभी द्वितीय यानी नंबर दो जो वाक्य लिया है वो प्लूरल सब्जेक्ट से, यानी जहाँ ही का प्रयोग हुआ वो सिंगुलर और वी का प्रयोग हुआ वो प्लूरल है, और जो ही का प्रयोग हुआ वो सिंगुलर है, ये समझना। यहाँ सिंग क्रिया वर्ब के रूप काम में ली गई है जिसकी तीनों फॉर्म इस प्रकार है। वर्ब की first form sing, second form sang और थर्ड फॉर्म क्या है संग, एस एन जी। आगे देखते हैं। अब मैं बात करूँ आई तथा यू सब्जेक्ट को प्लूरल सब्जेक्ट की तरह व्यवहार में लिया जाता है, ओके। लेकिन किस Tense में ये भी थोड़ा ध्यान देना। आई के साथ कंटिन्यूस में प्रेजेंट होने पर एम पास्ट में वाज Helping verb लगता है, थोड़ा सा ये क्लियर कर दिया गया आई को, ठीक है। और यू को तो सभी में प्लूरल सब्जेक्ट को लिया जाता है। Future tense में आई और वी के साथ सेल तथा अन्य सब्जेक्ट के साथ विल लगता है, ये भी समझा दिया गया है। अब इस chart के तुलनात्मक अध्ययन से आप Tense का ज्ञान आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ वाक्यों की पहचान स्वतंत्रता हिंदी अर्थ भी साथ में देंगे, जिसका आपको Tense पहचानने समझने में अंग्रेजी अनुवाद करने में बहुत सुविधा होगी। ये बात यहाँ बताई गई है। अब मैं आपको छोटा करके पूरा दिखा देता हूँ एक साथ आपको, ओके। पहले ये ये दिखा देता हूँ, ये देख लो, ये, ये एक साथ देखो, थोड़ा बड़ा करके सारे रूप आसानी से दिख रहे होंगे मेरे ख्याल से, तो एक साथ देख लो। इसके बाद हम बात करेंगे आगे, ओके। पूरा एक साथ समझ लो। ये आपका फ्यूचर हो गया, फ्यूचर के सारे रूप अफर्मेटिव, नेगेटिव और इंट्रोगेटिव तीन जो सेंटेंस वो समझाए गए, यानी नेगेटिव, इंट्रोगेटिव और डब्ल्यू एच नहीं समझाया गया इसमें, थोड़ा सा ये ध्यान रखना। मैंने पांच समझाए आपको प्रत्येक वीडियो में, यहाँ केवल तीन समझाए गए हैं। सेम इसी प्रकार इसको भी थोड़ा दोबारा देख लो।
ओके, ये बात होगी पूरे tense chart की। तो इसी के साथ अब ये नियम देख लो, तो क्या क्या नियम है, कहाँ कहाँ प्रयोग किए जाते हैं, थोड़े से ध्यान से। और इसी के साथ हम क्या करते हैं, वीडियो को समाप्त करते हैं। देखने के लिए थैंक्स, धन्यवाद, और फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।